उज्जैन में अलग अलग मंदिर हैं और सांदीपनी आश्रम में इस वक्त हम मौजूद हैं और एक अद्भुत सी मूर्ति आपको हम दिखाएँगे। ये नंदी की मूर्ति आप देखिएगा। पूरी दुनिया में कम ही जगह ऐसा होगा, शायद नहीं भी होगा, जहाँ नंदी आपको शिवलिंग या शिव मंदिर के बाहर खड़े हुए नजर आए। ये जो नंदी हैं, खड़े हुए नंदी हैं और बाकी जगह आप देखिएगा तो बैठे हुए नंदी आपको नजर आते हैं। और अंदर जो शिवलिंग आपको नजर आ रहे हैं वही शिवलिंग है जहाँ यहाँ पर भगवान कृष्ण खुद इस शिवलिंग का अभिषेक किया करते थे। सांदीपनी महर्षि जो हैं वो यहाँ पर जलाभिषेक और भगवान शिव का पूजन किया करते थे। खड़े हुए नंदी की क्या कहानी है वो जानने की हम कोशिश करेंगे। हमारे साथ पंडित जी मौजूद हैं। सर, महाराज जी ये बताइए कि खड़े हुए नंदी और इस मंदिर की क्या कहानी है?
इस महाकाल वन में चौरासी महादेव हैं। भगवान महाकाल स्वयंभू शिव 84 जगह पर, चौरासी जगह पर स्वयं प्रकट हुए, अलग अलग टाइम पर अलग अलग कारण। द्वापर काल में भगवान कृष्ण कंस का वध करने के पश्चात 11 वर्ष सात दिन की उम्र थी जब पढ़ने के लिए आए। भगवान कृष्ण का स्वागत करने के लिए, अभिनंदन करने के लिए, विद्या लीला का दर्शन करने के लिए कुंड का जल और बिल्वपत्र लेकर भगवान महाकाल प्रकट होकर इस लिंग से खड़े हो गए। अपने स्वामी को खड़ा पाकर नंदीगण भी खड़े हो गए। सारे देवता पुष्प वर्षा करने लगे। हरि और हर का मिलन होता था। गुरु भी खड़े थे, गोविंद कृष्ण भी खड़े थे, भोले बाबा महाकाल भी खड़े थे। इस तरह से ये अद्भुत खड़े नंदी का यहाँ दर्शन सांदीपनि ऋषि के आश्रम में कुंडेश्वर महादेव पर होता है। चौंसठ दिन भगवान कृष्ण यहाँ रहे। चौंसठ दिन में चौंसठ विद्या, सोलह कला और सभी शास्त्र जो सांदीपनि ऋषि उन्हें बताते, उसका इस शिला आसन पर बैठकर धारा प्रवाह कुंड के जल से अभिषेक करते हुए स्वाध्याय करते थे। भिक्षा लाकर गुरु माता को देते, ऋषि पत्नी सब उस भिक्षा के अन्न से बच्चों का, विद्यार्थियों का पालन करती। पढ़ाई पूरी होने पर धन के देवता कुबेर गुरु दक्षिणा के लिए खजाना लेकर आए थे, लेकिन गुरु ने अस्वीकार कर दिया कि मेरे पास जो भी था सब आपको दे दिया, अब मुझे किसी धन संपत्ति की कोई आवश्यकता नहीं। तब कृष्ण ऋषि पत्नी शुश्रूषा माता निवेदन करते कि माँ आप मांग लें।
भारतीय नारी अपने पति का अनुसरण करती, वो भी बोलती कि पर्याप्त मात्रा में अन्न मिलता है भिक्षा में, सब विद्यार्थी और आश्रमवासियों का पेट भर जाता है, मुझे भी कुछ नहीं चाहिए। लेकिन कृष्ण जिद करते हैं कि माँ आप जो मांगोगी वह दूँगा, आपको मांगना ही पड़ेगा। तब ये खड़े नंदी बाबा बताते हैं ऋषि पत्नी को कि माँ आपके सामने नारायण कृष्ण के रूप में खड़े हुए हैं, आपकी मनोकामना पूरी करना चाहते हैं, मांगे। तब ये कृष्ण से अपना पुत्र मांगती। सांदीपनी ऋषि के सात पुत्र थे, जिन्हें सूर्य ग्रहण का स्नान करते समय सौराष्ट्र प्रभास क्षेत्र में गोमती और समुद्र के संगम पर शंखासुर नामक राक्षस हरण करके समंदर में ले गया था। भगवान कृष्ण ने राक्षस शंखासुर का उद्धार किया, पांचजन्य नामक शंख धारण किया, धर्मराज के वहाँ गए, वही प्राण आत्मा वापस लाकर गुरु माता को उसका पुत्र गुरु दक्षिणा के रूप में मिलाया। तब माँ ने कृष्ण को गोद में बैठाकर लाड़ करते हुए श्री की उपाधि दी। श्री कृष्ण कहा, इस मंदिर की छत का वास्तु श्री यंत्र के रूप में है। मंदिर में बाएँ हाथ पर बैठे हुए धन कुबेर हैं। वो शिला आसन है जिस पर कृष्ण बैठकर अभ्यास करते थे। सामने बालाजी, वामन, नारायण, दाहिनी सूंड के गणेश और दाहिने हाथ पर सुश्रुषा माता है। वही सांदीपनी परिवार, पंडित शैलेंद्र व्यास आप सब भक्तों के लिए कल्याण की कामना करता है। सांदीपनी ऋषि मूल रूप से रहने वाले काशी के थे। काशी में उस समय जरासंध का राज्य था, जो कंस का ससुर और दुष्ट प्रवृत्ति का था। समस्त सज्जन, विद्वान, ब्राह्मण, ऋषि, मुनि काशी से पलायन कर गए थे, तीर्थ यात्रा करने बाहर निकल गए थे। सांदीपनी ऋषि का परिवार गुजरात पहुँचता है। सूर्य ग्रहण का स्नान करते समय राक्षस उनके बच्चों को हरण करके ले जाता है। सांदीपनी महामृत्युंजय महाकाल की नगरी अमृत कुंभ के अवसर पर अपने पुत्र की कामना से आते हैं। लेकिन यहाँ देखते हैं कि अकाल पड़ा हुआ है, सूखा पड़ा हुआ है, अन्न जल की कमी, साधु संत और सज्जन श्रद्धालु सब त्राही त्राही। सांदीपनी मुनि अपनी विद्या और तपस्या से भगवान महाकाल को इस लिंग में प्रकट करते हैं। वरदान देने के लिए जब शिव प्रकट हुए तो वरदान में अपना बच्चा न मांगते हुए जन कल्याण का ये वरदान मांगते हैं कि महाकाल वन में प्राणी मात्र को हमेशा अन्न और जल मिलता रहे, कोई भूखा प्यासा न रहे। शिव ने वरदान दिया और आज्ञा दी थी कि यहाँ आप शिक्षा का केंद्र स्थापित करें।
आपकी मनोकामना पूरी करने के लिए नारायण स्वयं विद्यार्थी बनकर आवेंगे। कालांतर में कृष्ण आए, अध्ययन हुआ, गुरु दक्षिणा के रूप में ऋषि ने अपना पुत्र प्राप्त किया। वही ऋषि परिवार आज भी अपनी वेद परंपरा जीवित रखता है। महाकाल भस्म पूजन वाला पंडित शैलेंद्र व्यास।
तो खड़े नंदी की कहानी और कृष्ण कैसे श्रीकृष्ण बने, उसकी पूरी कहानी आपने व्यास जी से सुनी। कैमरा पर्सन आशु के साथ Akhilesh Solanki, भारत 24 उज्जैन।